प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस के अवसर पर सत्रह सितंबर को भाजपा द्वारा पूरे देश में सेवा ही समर्पण सप्ताह का आयोजन शुरू किया जा रहा है। इसके तहत सेवा भाव से जुड़े विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। इस संदर्भ में alwar सांसद बाबा बालकनाथ ने बताया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर व राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा के निर्देश पर भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा सेवा समर्पण सप्ताह के तहत कई आयोजन किए जाएंगे। साथ ही भाजपा कार्यकर्ताओं को स्वास्थ्य वॉलंटियर के रूप में भी तैयार कर उन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि आपदा की घड़ी में कार्यकर्ताओं द्वारा आम जन को राहत पहुंचाई जा सके। इसके साथ ही सांसद ने कहा कि इसी दिन सत्रह सितंबर को ही alwar के पूर्व सांसद स्वर्गीय श्री चांद नाथ जी का चौथा स्मृति दिवस है। इसके तहत alwar में काली मोरी स्थित हीरानाथ जी के आश्रम पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया जाएगा। साथ ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ कार्यालय पर स्थित स्वर्गीय महंत चांदनाथ अस्पताल में मस्तनाथ आयुर्वेद चिकित्सालय के सहयोग से साल में दो बार मेडिकल कैंप का आयोजन भी किया जाएगा।
और प्रधानमंत्री जी के आह्वान को सार्थक करते हुए सेवाई संगठन के इस कार्य को, सेवाई समर्पण अभियान को पूरी निष्ठा भाव से, पूरे कर्तव्य भाव से उसको निभाने का काम किया। उसी संदर्भ में अभी वर्तमान में माननीय प्रधानमंत्री न केवल भारत के लोकप्रिय माननीय प्रधानमंत्री अपितु पूरे विश्व में सर्वाधिक लोकप्रिय प्रधानमंत्री भारत के हैं। इस बात का गर्व हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को तो है ही, उसके साथ साथ में एक सौ पैंतीस करोड़ भारतवासियों को भी है और होना भी चाहिए कि आज उनके प्रधानमंत्री दुनिया में सबसे लोकप्रिय नेता हैं। ऐसे व्यक्तित्व का आने वाली सत्रह तारीख को जन्मदिवस है। उस जन्मदिवस के दिन से प्रारंभ सेवा और समर्पण अभियान को भारतीय जनता पार्टी एक मुहिम के रूप में संचालित करेगी, चलाएगी और इस आने वाले एक हफ्ते के अंदर अनेकों सेवा के प्रकल्पों के माध्यम से जनता तक अपनी सेवा को पहुंचाने का भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता काम करेंगे। आपने संगठन अनेकों देखे होंगे, अनेकों वॉलंटियर संस्थाएं देखी होंगी जो समय समय पर आपदा के क्षेत्र में जनता की सेवा के लिए अपना कार्य करती हैं, लेकिन एकमात्र भारत की राजनीति में एक संगठन है भारतीय जनता पार्टी, जो राजनीतिक संगठन के साथ साथ में जनता की सेवा में, दुख की घड़ी में, हर घड़ी में, विपदा की घड़ी में जनता के साथ खड़ा होता है और उसका सहयोग करता है। उसी प्रकार से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जे पी नड्डा जी के निर्देश पर हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में कोरोना जैसी विपदा को समझकर आने वाले भविष्य में ऐसी कभी भी कोई देश के अंदर कोई स्वास्थ्य आपदा आए तो स्वास्थ्य वॉलंटियर का भी संगठन हमारी भारतीय जनता पार्टी खड़ा कर रही है, जिसमें लाखों की संख्या में कार्यकर्ताओं ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। उनको प्रॉपर एक उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। उस ट्रेनिंग के साथ में जो प्राइमरी इलाज वो उस समय पर अपने गांव में, अपने मंडल में लोगों का कर सके, ऐसी सुविधा उनको एक ऐसी किट भी दी जाएगी और ऐसी ट्रेनिंग भी दी जाएगी ताकि समय पर जो जहाँ पर है वहीं पर ही लोगों को एक सेवा कर कर उनके स्वास्थ्य को बचाया जा सके, उनके स्वास्थ्य में लाभ दिया जा सके। उसी भाव से आप सब जानते हैं कि आने वाले सत्रह सितंबर को हमारे alwar से पूर्व सांसद, बहरोड से पूर्व विधायक और मेरे पूज्य गुरु महाराज जी महंत श्री चांदनाथ जी का स्मृति दिवस के रूप में हर साल हम alwar में मनाते हैं। पहले स्मृति दिवस से लेकर अब तक चौथा स्मृति दिवस जो आने वाली सत्रह तारीख को है, हम हर साल कार्यक्रम alwar के विभिन्न स्थानों पर करते रहे हैं। इस दिन हम ब्लड डोनेशन का कैंप करते हैं, स्वास्थ्य कैंप भी करते हैं, उसके साथ साथ में हवन का भी आयोजन करते हैं और कोरोना की गाइडलाइन को ध्यान रखते हुए जो हमारी भारत सरकार ने और या राजस्थान सरकार ने जो कोरोना की गाइडलाइन दी है उनका पालन करते हुए इस वर्ष हमने ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया है। पिछले वर्ष हमने संघ कार्यालय में कार्य किया था, उससे पिछले वर्ष हमने बाबा भर्तरी जी के वहाँ पर भंडारा किया था, उससे पिछले वर्ष हमने जो है कि बहरोड के अंदर कार्य किया था। ऐसे अनवरत ये कार्य निरंतर आगे भी चलता रहेगा। और स्वास्थ्य कैंप जो मैंने आपसे चर्चा की, स्वास्थ्य कैंप हमने संघ कार्यालय में बात की थी तो उनसे भी बात आई थी। तो स्वास्थ्य कैंप हम हर साल बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय आयुर्वेदिक कॉलेज की ओर से alwar के अंदर जो महंत चांदनाथ जी का औषधालय जो हमारे संघ कार्यालय पर खुला है, उस कार्यालय के ऊपर साल में दो बार हम बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय की ओर से स्वास्थ्य कैंप का आयोजन करेंगे। आगामी जो भी तिथि तय होगी, हर साल वही तिथि रहेगी, वही महीना रहेगा, छः छः महीने के अंतराल पर। उसमें स्वास्थ्य की चिकित्सा के हमारे डॉक्टर्स वहाँ पर उपस्थित रहेंगे, आयुर्वेदिक कैंप रहेगा, उसमें दवाई भी सब निःशुल्क दी जाएगी। तो वो स्वास्थ्य कैंप जो हम आगामी समय पर करेंगे। कल के सत्रह तारीख को जो पूज्य महाराज जी की स्मृति में ब्लड डोनेशन कैंप और हवन का कार्यक्रम बाबा हीरानाथ जी के आश्रम पर रहेगा। मैं आप सब मीडिया बंधुओं के माध्यम से संदेश अपने alwar क्षेत्र के सभी लोगों तक तक पहुंचाना चाहता हूं। उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप सब लोग पहुंचें, रक्तदान करने के लिए पहुंचें और कोरोना की गाइडलाइन को विशेषकर पालन करते हुए इस स्वैच्छिक रक्तदान शिविर को, जो कि स्वर्गीय महंत श्री चांदनाथ जी की पुण्य स्मृति में है और साथ ही साथ हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिवस है, इन दोनों ही विमान इन दोनों ही विभूतियों को, इन दोनों ही हमारे भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी और महंत श्री चांदनाथ जी की स्मृति के अंदर इस रक्तदान शिविर को सफल बनाएं।